हिंदी के टॉप प्रश्न देखेंगे जो कि व्यापम के द्वारा पहले पूछे जा चुके हैं। आप कॉपी पेन लेकर बैठिएगा, जिस प्रश्न को मैं नोट करने के लिए कहूँ उस प्रश्न को आप सौ प्रतिशत नोट करेंगे, जो कि परीक्षा के लिए काफ़ी आम रहेगा। सबसे पहला प्रश्न है कि बांस किस तरह का शब्द है। हमेशा याद रखिएगा जो बांस शब्द है ये तद्भव शब्द है। तो तद्भव, तत्सम, ओके, संकर, देशज, इन शब्दों से एक प्रश्न सौ प्रतिशत आपकी परीक्षा में आता ही आता है। तो इस टॉपिक को अगर आपसे प्रश्न गलत होते हैं इस टॉपिक से, तो आप इस टॉपिक को अच्छे से स्टडी कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है कि टीका शब्द का अर्थ निम्न में से क्या नहीं है। बहुत ही अच्छा प्रश्न, देखिएगा माथे पर टीका लगाते हैं, माने माथे पर क्या है भाई, तिलक लगाते हैं। ओके, और एक रहता है टीका टिप्पणी करना अर्थात व्याख्या। ओके, एक रहता है टीका, भाई तिलक या सिर का एक आभूषण हो गया। ओके, तो आलोचक जो है टीका शब्द का अर्थ नहीं है, भले आपने कहीं भी नहीं पढ़ा होता पहले, तब भी आप इसका सामान्य रूप से सोचकर इसका सही जवाब दे सकते थे। ओके, अगला प्रश्न है कि लखन सिंह बिना किसी रोक टोक के भीतर चला आया, ये किस तरह का वाक्य है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो लखन सिंह बिना किसी रोक टोक के भीतर चला आया, कहाँ चला आया? भीतर चला आया, माने यह स्थान बोधक संरचनात्मक वाक्य है। अगला प्रश्न है कि पहरौनी शब्द में कौन सा प्रत्यय है? अब देखिएगा उपसर्ग और प्रत्यय, इसे हम एक ही टॉपिक मानते हैं। ओके, इस टॉपिक से भाई दो प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जा रहे हैं। कितने? दो प्रश्न। तो पहरौनी शब्द में प्रत्यय है ओनी, क्या है भाई? ओनी। ओके, केवल देखिएगा ओनी और ओनी लिखने में भी इसने जो है डिफरेंस है, तो सही विकल्प सी इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है सागर जिले में बोली जाने वाली प्रमुख बोली कौन सी है? अब तक मैंने जितने भी आपको हिंदी के टॉप प्रश्नों की सीरीज या फिर कहूँ मैं पुराने प्रश्नों की जो सीरीज उपलब्ध कराई है, उसमें आप क्या करेंगे, इस तरह का जो प्रश्न है कि कौन से ज़िले में कौन सी बोली बोली जाती है, अगर आपको कहीं भी किसी किताब में नहीं मिला तो आप साथ ही साथ नोट करते जाएं, आप कॉपी पेन लेकर बैठे ही होंगे। ओके, तो सागर ज़िले में बोली जाती है बुंदेली। अगला प्रश्न है कि डिसास्टर का हिंदी पारिभाषिक शब्द क्या है? इस टॉपिक को भी आप साथ ही साथ नोट कीजिएगा कि डिसास्टर का हिंदी पारिभाषिक शब्द क्या होता है भाई? आपदा। क्या? आपदा। अगला प्रश्न है संयोग में कौन सी संधि है? साथ ही साथ आप ये कमेंट जरूर करेंगे भाई, देखिए पढ़ रहे हैं आप अच्छे से, अगर पढ़ रखा है तो संयोग का संधि विच्छेद, संयोग का संधि विच्छेद कमेंट करेंगे। ओके, जो सीरियस स्टूडेंट हैं उनके लिए मैं कह रहा हूँ, बाकी तो सब सुन केवल क्लास को जल्दी जल्दी सुनेंगे और निकाल देंगे। तो संयोग का संधि विच्छेद आप कमेंट करेंगे क्या होगा, और इसमें संधि कौन सी है भाई? इसमें संधि है व्यंजन संधि। के विकल्प सी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि बांधा है विध को किसने इन काली जंजीरों से बांधा है, विध को किसने इन काली जंजीरों से, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? इसे नोट कीजिएगा अपने नोट्स में। ओके, नोट्स में इसे लिखिएगा। तो भाई इस पंक्ति में अलंकार है अतिशयोक्ति अलंकार। कौन सा अतिशयोक्ति अलंकार है कि बांधा है विध को किसने इन काली जंजीरों से। अगला प्रश्न है, आकुंचन का विलोम शब्द क्या है? बहुत अच्छा प्रश्न है। आकुंचन का विलोम शब्द होगा भाई प्रसारण। आकुंचन माने सुकड़ा हुआ, ओके, एक तरीके से, और प्रसारण, ओके, इसका विलोम है। अगला प्रश्न है, अनजाने पद में समास क्या है? तो अनजाने पद में समास है अव्ययीभाव समास। ओके, अब आप अनजाने का समास विग्रह कीजिएगा। क्या? समास विग्रह कीजिएगा, ओके, अनजाने का। अगला प्रश्न है, उगल देना मुहावरे का आशय क्या है? बहुत अच्छा प्रश्न है। उगल देना मुहावरे का आशय होगा, कोई भी आपको सीक्रेट बात बताई जाए, आप उस बात को सभी के सामने क्या है उजागर कर दें, माने गुप्त बात को सभी के सामने क्या है प्रकट कर दें, उससे उसके लिए आप क्या मुहावरा यूज करते हैं? उगल देना। भाई उसने पूरी सच्चाई उगल दी, ओके, उसने पूरा सीक्रेट उगल दिया। अगला प्रश्न है कि कुछ भी हो जाए तुम वहाँ मत जाना, ये किस तरह का वाक्य है? अभी हमने ऊपर देखा था एक स्थानवाचक वाक्य, ओके, स्थान सूचक वाक्य, तो कुछ भी हो जाए तुम वहाँ मत जाना, यह आज्ञा सूचक वाक्य, इसमें आज्ञा दी जा रही है, ओके, कि कुछ भी हो जाए तुम वहाँ मत जाना। प्रश्न है, सारंग शब्द का पर्यायवाची निम्न में से कौन सा है? बहुत अच्छा प्रश्न है, तो हमें इसे याद रखें। कामदेव, कमल और बादल, ये सभी के सभी सारंग शब्द के पर्यायवाची हैं। ओके, अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश से प्रकाशित साहित्यिक पत्रिका कौन सी है? बहुत अच्छा प्रश्न है। और एमपीजी के भी अगर आपने हमसे पढ़ा होगा, टॉप एमपीजी के प्रश्न देखे होंगे, तो पूरी पत्रिकाएं हम आपको उसमें करा चुके हैं, तो ये प्रश्न गलत होना ही नहीं है। तो मध्य प्रदेश से प्रकाशित साहित्यिक पत्रिका है साहित्य सागर। अब आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, अगर आपने एमपीजी के पढ़ा है तो साहित्य सागर कहाँ से प्रकाशित होती है मध्य प्रदेश में। अगला प्रश्न है कि रामधारी सिंह दिनकर की कृति कौन सी है? बहुत अच्छा प्रश्न है, हमें इसे याद रखें कि रामधारी सिंह दिनकर की कृति है उर्वशी। ये बार बार पूछा जाता है प्रश्न। अगला प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ बोली आती है किसके अंतर्गत? तो भाई छत्तीसगढ़ी बोली आती है पूर्वी हिंदी के अंतर्गत। किसके अंतर्गत? पूर्वी हिंदी के अंतर्गत छत्तीसगढ़ी बोली आती है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में विलोम शब्द युग्म कौन सा नहीं है? अच्छा प्रश्न है, तो विलोम शब्द युग्म नहीं है यहाँ पर अधिक अमित। ओके, इसके अलावा अल्प और प्रचुर एक दूसरे के विलोम हैं, ऊपर और अधः एक दूसरे के विलोम हैं, सरल और कुटिल एक दूसरे के विलोम हैं। तीसरा वाला वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आप याद रखिएगा, ऊपर का विलोम क्या होता है? अधः। ओके, और सरल का क्या होता है? कुटिल। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य कौन सा है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, आसान सा भी है। तो भाई शुद्ध वाक्य यहाँ पर कि ठंडी ठंडी हवा बह रही थी। प्रश्न है कि निम्नलिखित में शुद्ध शब्द कौन सा है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो शुद्ध शब्द अब आपको बताना है। तो यहाँ पर निष्प्रयोजन, क्या भाई? निष्प्रयोजन शुद्ध शब्द है। ओके, विकल्प ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में समुच्चरित भिन्नार्थक शब्द युग्म कौन सा नहीं है? तो भाई समुच्चरित भिन्नार्थक शब्द युग्म नहीं है फीका फीका। ओके, विकल्प ए इसका सही जवाब है। तो आप बने रहें Tez Education के साथ इसी तरह के शानदार महत्वपूर्ण प्रश्न देखने के लिए। रोज़ हम आपको टॉप हिंदी के प्रश्न उपलब्ध कराते हैं। आप Tez Education चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें तथा प्लेलिस्ट में जाकर सभी वीडियो जरूर देखिएगा।